हम सब stump cam presents ESPNcricinfo T twenty time out Hindi में स्वागत है आपका। आज हम उस मुकाबले की बात करने जा रहे हैं जो कागज पर भले ही लग रहा हो कि ये बहुत ज्यादा कड़ा ना हो, लेकिन मैदान पर तस्वीरें बदल सकती हैं। जी हां, उन्नीसवां मुकाबला पर्थ में खेला जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया यानी मौजूदा चैंपियन, सामने श्रीलंका। करेंगे इसी पर बात, हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व भारतीय क्रिकेटर दीप दासगुप्ता। बहुत बहुत स्वागत दीप आपका।
शुक्रिया।
दीप, जैसा शुरुआत में ही ऐसा लग रहा है कि भाई ये तो मुकाबला कागज पर है और कागज पर देखें तो ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड चैंपियन है, पर मैदान पर शायद तस्वीरें अलग हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने पिछले पांच T twenty including warm up game against India उन्होंने जीता नहीं है, और दूसरी तरफ लंका ने पिछले मुकाबले में पंद्रह ओवर में खत्म कर दिया मैच।
बिल्कुल, अगर आप हालातों को देखें और ऑन पेपर देखें, आपको लगेगा जैसे आपने कहा कि ऑस्ट्रेलिया की टीम बहुत पुख्ता है और घर पे खेल रही है, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप ये देखें करंट फॉर्म, जैसा आपने कहा ऑस्ट्रेलिया का करंट फॉर्म और ख़ास करके पिछले मैच में जो घटा न्यूजीलैंड के खिलाफ, और दूसरी तरफ श्रीलंका है जो कि हालांकि पहला मैच हारी ज़रूर है, लेकिन उसके बाद से फॉर्म पे आते हुए दिखे हैं। उनके बल्लेबाज जो है जो आउट ऑफ फॉर्म लग रहे थे उनके बल्ले से भी रन आने लगे और गेंदबाजी हालांकि जो टॉप दो तीन उनके गेंदबाज है वो मिसिंग है, लेकिन उसके बावजूद जो बैकअप बॉलर्स हैं उनका भी प्रदर्शन अच्छा रहा है। तो पर्थ में मैच है जहाँ पे थोड़ा सा बाउंस ज़्यादा है और पेस भी है, लेकिन वहीं पे देखने वाली बात होगी कि जो फॉर्म वाली टीम और आउट ऑफ फॉर्म वो कैसे हैंडल करती है, कैसे मैनेज करती है अपने आप को।
और दबाव भी होगा ऑस्ट्रेलिया पर, क्योंकि जैसा आपने कहा न्यूजीलैंड के खिलाफ जो उनकी हार हुई, बड़ी हार, रन रेट में वो पीछे हैं, और अगर इस ग्रुप में एक वक्त ऐसा आया जहां पर रन रेट के दम पर कोई टीम आगे जाएगी तो वहां पर फिर ऑस्ट्रेलिया की कोशिश होगी कि इस बार एक बड़ी जीत दर्ज करें।
बिल्कुल बिल्कुल, और रन रेट कम नहीं है, बहुत ज़्यादा कम है, माइनस फोर पॉइंट फाइव जो भी है उसका मतलब आपको यहाँ से जितने भी मैचेस हैं सिर्फ जीतने नहीं, अच्छे मार्जिन से हर एक मैच जीतना पड़ेगा आपको। तो इसलिए जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि दबाव होगा, और और अगर आप देखें तो स्टैटिस्टिकली अगर आप पीछे की तरफ जाए तो कोई भी मेज़बान देश नहीं जीता है टूर्नामेंट, और साथ में कोई डिफेंडिंग चैंपियन ने डिफेंड नहीं किया अपना टाइटल, तो वो दोनों चीज़ें भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही है।
हम्म तो दीप ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज यहां पर कही है, लेकिन दीप एक पॉजिटिव ऑस्ट्रेलिया के साथ जरूर जाता हुआ नजर आएगा, क्योंकि मैच पर्थ पे है।
जी।
हमने पिछले मैच में भी देखा कि यहां पर काफी उछाल मिल रहा है, और आपके पास जब कमिंस, स्टार्क और खास तौर से हेजलवुड जैसे गेंदबाज हैं जो कहीं ना कहीं टेस्ट लाइन वाली जो गेंद है वो टी ट्वेंटी में भी रखते हैं, हार्ड लेंथ पर टप्पा खिलाते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हेजलवुड खास करके, क्योंकि जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि वो टेस्ट लेंथ वाले और वो जाने जाते अपने टेस्ट मैच बॉलिंग के लिए, हाल ही में छः आठ महीनों में बहुत इंप्रूवमेंट दिखाया है टी ट्वेंटी cricket में, लेकिन उनके पास वो खासियत है और वन ऑफ the top bowlers हैं टेस्ट मैचेस में, तभी ये ये मुकाबला जो है वो श्रीलंकाई बल्लेबाजों के लिए सबसे बड़ा जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। और कहीं ना कहीं देख के खेलना होगा और श्रीलंका को शुरुआत में कम से कम थोड़ा सा वो टेस्ट मैच मेंटालिटी के साथ उतरना होगा कि भैया थोड़ा सा संभल के आप निकाल ले पहले तीन चार ओवर, उसके बाद एक बार जब आप यूज टू हो जाते हैं तब फिर आप खुल के थोड़ा और शॉट खेल सकते हैं।
क्या फिन एलन की बुक से वो चीज निकालेंगे, निसांका हो या जो भी ओपनर हो, मेंडिस हो, जैसे उन्होंने पिछले मैच में हमने देखा कि आगे निकलकर और उस लेंथ को उठाकर खेल रहे थे फिन एलन।
हम्म। देखिए, अगर अगर कुशल मेंडिस की अगर आप बात करें तो उनकी जो ताकत है वो स्क्वायर ऑफ द विकेट्स है, वो काट और पुल बड़ा अच्छा मारता है, तो कहीं ना कहीं दिमाग में ये होगा कि बाउंस अच्छा है, पेस है, तो थोड़ा सा बैकफुट पे रहूं और और बैकफुट के शॉट्स ज़्यादा खेलूं। लेकिन अगर आप देखें तो मिचेल स्टार्क की जो रणनीति रहती है नई गेंद के साथ वो है कि ऊपर डालें और ऊपर से स्विंग कराएं, तो कहीं ना कहीं दिमाग में बल्लेबाज का ये भी होगा कि अगर मिचेल स्टार्क कोशिश कर रहे हैं और यॉर्कर की जगह थोड़ा सा भी पीछे गिरता है तो भैया मिड ऑफ मिड ऑन के ऊपर से मैं मार सकता हूँ।
हम्म और दूसरी तरफ एक चीज जो श्रीलंका को पिछले मुकाबले में या यूं कहें कि क्वालिफायर से लेकर अभी तक बहुत ऊपर रखी हुई थी, वो हसरंगा और थिक्शना की जोड़ी, लेकिन क्या पर्थ पर ये जोड़ी आ, काम करेगी?
जी। अगर आप पिछले मैच की तरफ रुख करें, हालांकि न्यूजीलैंड के गेंदबाजों के पास वो कुशन था 200 रनों का, लेकिन सैंटनर ने परेशान किया, तो उस हिसाब से अगर आप देखें तो इश सोधी ने भी परेशान किया, तो उस हिसाब से देखें तो स्पिनर्स के लिए जो एक्स्ट्रा बाउंस है शायद वो घुमाव ना मिले, और दोनों जो बॉलर हैं तीक्षणा उतना ज़्यादा टर्न नहीं कराते हैं, लेकिन उनके पास वो बाउंस है ज़्यादा, वही चीज़ हसरंगा के पास भी है, तो मेरे ख्याल से स्पिनर्स का यहाँ पे उस चीज़ का फ़ायदा हो सकता है, वो एक्स्ट्रा बाउंस और पेस का।
चलिए, तो जबरदस्त मुकाबला, एक रोमांचक मुकाबले की उम्मीद जरूर रहेगी, भले ही यहां पर डिफेंडिंग चैंपियन सामने है और श्रीलंका है, पर आप यकीन मानिए एक एक कांटे का मुकाबला जरूर देख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया दीप जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो Thums Up Stump Camp presents ESPNcricinfo T20 time out Hindi में आज के लिए इतना ही, फिर होगी मुलाकात।